ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है fluorine. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा nutritionandhealth वाले चैप्टर का अगला टॉपिक, that is fluorine. अब nutritionandhealth वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक्स कर चुके हैं, जैसे हमने न्यूट्रिएंट्स पढ़ा था, उनके गुड सोर्सेज बैड सोर्सेज पढ़े थे, डाइटरी फाइबर्स पढ़ा था, अलग अलग विटामिन उसकी डेफिशिएंसीज होने वाली बीमारियां, फिर विटामिन ए पढ़ा था, उसी के तहत हमने ज़ेरोप्थैल्मिया और विटामिन ए डेफिशिएंसी प्रोग्राम या फिर national programme for prevention of nutrition blindness पढ़ा था, फिर बी थ्री की डेफिशिएंसी या पेलेग्रा पढ़ा था, ट्रेस एलिमेंट्स पढ़ा था, डाइटरी ऑक्सीडेंट्स किया, फिर हमने आयरन किया और उसी के तहत हमने न्यूट्रिशन एनीमिया और एनीमिया मुक्त भारत पढ़ा था। फिर हमने आयोडीन पढ़ा, उसी के तहत हमने आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर पढ़ा और national iodine deficiency disorder control programme पढ़ा। ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो चैनल की प्लेलिस्ट में आप nutritionandhealth वाली प्लेलिस्ट खोलोगे तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, that is fluorine. अब भाई fluorine हम nutritionandhealth वाले चैप्टर में पढ़ रहे हैं तो ये जानना तो जरूरी है ना कि हम जो न्यूट्रिशन के थ्रू fluorine ले रहे हैं वो हमारे शरीर में जाके करता क्या है। तो दो चीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बोन्स और टीथ के लिए। तो बोन्स का क्या, मिनरलाइजेशन ऑफ बोन्स करता है, और टीथ में क्या, फॉर्मेशन ऑफ डेंटल एनामल करता है। ठीक, तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो fluorine करता है, जो जिसके लिए वो जरूरी होता है, that is mineralisation of bones के लिए और फॉर्मेशन ऑफ डेंटल एनामल के लिए। अब इनफैक्ट हमारे शरीर में जो टोटल fluorine मिलता है उसका करीब छियानवे प्रतिशत यानी कि करीब छियानवे परसेंट ऑफ fluorine ना इन्हीं दोनों चीजों में मिलेगा आपको, बोन में और टीथ में। तो ये तो ध्यान रखना है कि छियानवे परसेंट fluorine तो आपको बोन और टीथ में मिलता है। अब ये जो हमारे शरीर में fluorine आ रहा है ये मुख्यतः आता कहाँ से है, यानी कि मेजर सोर्स क्या होता है fluorine का? तो मेजर सोर्स ना ड्रिंकिंग वाटर होता है। पीने का जो पानी हम इस्तेमाल करते हैं वो मेन सोर्स होता है हमारे लिए fluorine का। उसके अलावा भी सोर्सेज होते हैं पर मेन सोर्स तो हमारा ड्रिंकिंग वाटर है। हाँ, कितना fluorine जा रहा है ये डिपेंड करता है, अलग-अलग जगह पानी में fluorine का कंटेंट अलग-अलग होता है। ठीक, तो सोर्सेज देख लेते हैं। अगर हम सोर्सेज की बात कर ही रहे हैं तो मेन सोर्स तो हमारा ड्रिंकिंग वाटर ही है, नो डाउट। उसके अलावा भी जो वाटर के अलावा भी जो सोर्सेज होते हैं, जैसे कि पहला हो गया आपका फूड। फूड में जो सी फिश, जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं ना, उनके लिए आपको समुद्री मछलियाँ जो खाते हैं, तो वो एक अच्छा सोर्स होता है fluorine का। उसके अलावा चीज़, भाई साहब चीज़ बहुत अच्छा सोर्स होता है fluorine का। उसके अलावा जिसके बिना हम रह नहीं सकते, नहीं हमारी जाने मन नहीं, उसके अलावा भी एक और चीज़ होती है, that is चाय। भाई साहब जिंदगी में चाय तो चाहिए, और चाय ना बहुत अच्छा सोर्स होता है आपका fluorine का। अब देखो चाय दोनों तरह से ले सकते हो, एक चाय की ऐसी की तैसी कर दो और पानी में उबाल के चाय को पी लो। दूसरा जो हमको पसंद है भाई साहब, नॉर्मल चाय मस्त कुल्हड़ में दे दो, जिंदगी जन्नत हो जाएगी, that is चाय। अब दोनों तरह की चाय आपको fluorine मिल जाएगा आपको चाय पत्ती से, तो fluorine का अच्छा सोर्स होता है चाय, ठीक। तो ये तो हो गया आपका जो मेन सोर्सेज होते हैं। अब जो ड्रिंकिंग वाटर होता है ना, क्योंकि ये मेजर सोर्स है तो इसमें जानना जरूरी है भाई साहब कि रिकमेंडेड लेवल कितना है, कि कितनी जरूरत होती है, एटलीस्ट कितना होना चाहिए fluorine पानी में। तो इंडिया की बात करें तो करीब 0.5 से 0.8 मिलीग्राम पर लीटर तो होना चाहिए पानी में fluorine का कंटेंट। लगभग 1 ppm की बात कर सकते हैं। ppm बोले तो पार्ट्स पर मिलियन, ये हमने सॉल्ट वाले में भी पढ़ा था, आयोडीन में, ठीक। तो रिकमेंडेड लेवल कितना है fluorine का ड्रिंकिंग वाटर में, that is 0.5 to 0.8 milligram per litre. ये तो हो गया रिकमेंडेड कि इतना तो होना ही चाहिए। ज्यादा से ज्यादा कितना ले सकते हो, अब होता है ना कई जगह fluorine का कंटेंट ज्यादा है तो कितना ज्यादा से ज्यादा अलाउड होता है, तो around 1.5 milli equivalent per litre, that is the maximum permitted level, कि इससे ज्यादा fluorine कंटेंट पानी में नहीं होना चाहिए। तो रिकमेंडेड कितना है, 0.5 टू 0.8, और ज्यादा से ज्यादा कितना होना चाहिए, 1.5, है ना। तो देखो सिंपल है कि भैया 0.8 का डबल, 0.8 लगभग 0.8 तक कितना है रिकमेंडेड, कि इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, और उससे भी ज्यादा मैक्सिमम कितना हो सकता है, तो 0.8 का डबल कर दो तो लगभग 1.5 हो जाएगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक है। इनफैक्ट आपको ये भी याद रखना है कि, कि 0.5 से 0.8 कैसे याद रखेंगे, तो देखो F फॉर fluorine और F फॉर 5 हो गया, है ना। और 0.8 कैसे याद करेंगे, तो fluorine देखो कितने अल्फाबेट से मिलके बना है, fluorine बना है 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 8 अल्फाबेट से मिलके बना है fluorine. तो 0.5 से 0.8, 0.5 से 0.8 रिकमेंडेड लेवल होता है। बस अगर तुमने ये याद कर लिया ना, F for fluorine, F for 0.5 और 8 अल्फाबेट का fluorine होता है तो 0.8, तो अब सब याद हो जाएगा। 0.5 से 0.8 तुमको याद हो गया, इसका अगर तुम डबल कर दोगे तो 1.5 हो जाएगा, that is maximum permitted level, ठीक है। अभी इसको याद रखने ये आगे आएगा। तो ये तो हमने याद कर लिया कि किस चीज के लिए जरूरी होता है, सोर्स इसके अच्छे क्या हैं और कितना हमको पानी में ये चाहिए।
अब अगर कम या ज्यादा हो जाए तो क्या होगा? मतलब याद है मैंने क्या बोला, कम या ज्यादा दोनों चीज में पंगा है यहाँ पे, कि कम हो जाएगा तो भी पंगा, ज्यादा हो जाएगा तो भी पंगा। मतलब क्या हुआ? मतलब हुआ जो fluorine होता है ना, वो डबल एजेड स्वॉर्ड होती है। तलवार देखी है आपने, जो तलवार होती है ना, ऐसी तलवार टाइप की होती है, ये एकदम ऐसा पकड़ने का होता है, यहाँ पकड़ के, तो ये तलवार ना डबल एजेड होती है, मतलब यहाँ से भी नुकीली, यहाँ से भी धारदार होती है, यहाँ से भी धारदार होती है, यानी दोनों तरफ से खतरनाक होती है। तो fluorine को भी इसीलिए डबल एजेड स्वॉर्ड कहते हैं कि भैया दोनों तरफ से खतरनाक है। अगर कम लिया fluorine तो भी खतरनाक है, अगर ज्यादा लिया क्लोरीन तो भी खतरनाक है। And that's why it is called as double edged sword की दोनों तरफ से खतरनाक है। तो कैसे खतरनाक है? अगर डेफिशिएंसी हो जाएगी, यानी हमको कितना चाहिए था, हमको चाहिए था पॉइंट फाइव से पॉइंट एट चाहिए था, अब इससे अगर हमने कम लिया तो डेफिशिएंसी हो जाएगी, तो क्या होगा, डेंटल कैरीज होती हैं। डेफिशिएंसी हो जाती है तो डेंटल कैरीज होंगी। अब डेंटल कैरीज में होता क्या है, देखो हमने ये पढ़ा था कि, अ, जो टीथ है या डेंटल एनिमल है, इसके फॉर्मेशन के लिए जरूरी होता है, है ना। अब जब आप fluorine लोगे ही नहीं तो आप देखोगे, ये देखो धीरे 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 ऐसे पतले होते जाएँगे, वाइटनेस जा रही है, शाइनिंग जा रही है, ऐसे ट्रांसलूसेंट टाइप के होते जा रहे हैं। तो यही होता है जब आप धीरे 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 fluorine आप उसको कम लेना शुरू कर देते हो तो बट ऑब्वियसली डेंटल एनामल नहीं बनता है, ऐसे पतले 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 होते जाएँगे, तो उधर डेंटल कैरीज कुछ इस तरह से आपको दिखने लगते हैं, ठीक है। वहीं अगर आप ज्यादा ले लेते हो, बहुत लंबे समय तक अगर आप, अ, fluorine का इंजेक्शन करते हो और बहुत लंबे समय तक बहुत ज्यादा ज्यादा लेते हो, तो दो चीज हो सकती है मुख्यतः, डेंटल फ्लोरोसिस हो सकता है या स्केलेटल फ्लोरोसिस होता है, ठीक है, ये दो चीज हो सकती हैं। अब कब कब होंगी, तो देखो डेंटल फ्लोरोसिस हो सकता है या स्केलेटल फ्लोरोसिस हो सकता है, और इनफैक्ट बहुत ज्यादा अगर ले लिया ना तो क्रिपलिंग फ्लोरोसिस भी हो सकता है, ठीक है। तो ये कब कब होगा, देखो 1.5 मिलीग्राम पर लीटर या 1.5 ppm से ज्यादा अगर आप ले लोगे ना तो डेंटल फ्लोरोसिस होगा। वहीं 3 से 6 ppm के बीच में अगर लोगे तो स्केलेटल फ्लोरोसिस हो सकता है। इनफैक्ट इससे भी ज्यादा 10 ppm से भी ज्यादा अगर आपने ले लिया तो क्रिपलिंग फ्लोरोसिस हो सकता है, समझे। तो 1.5 ppm से ज्यादा अगर लेते हो तो आपको मॉटलिंग ऑफ द टीथ मिलने लगती है। ये देख रहे हैं डेंटल फ्लोरोसिस जिसको कहते हैं, ये देख रहे हो आप नॉर्मल हो हैं, अगर आपने ज्यादा लेनी शुरू किया तो यहाँ पे डिपोजिशन होने लगा, फिर यहाँ देखो डिपोजिशन, डिपोजिशन, उसके बाद यहाँ देखो, यहाँ देखो, ऐसी हालत हो जाती है कि अगर आप लेते जाते हो, लेते ला-, जाते हो तो डेंटल, अ, फ्लोरोसिस या मॉटलिंग ऑफ टीथ आपको देखने को मिलती है 1.5 ppm से ज्यादा अगर आप लगातार लेते हो तब।
अब वहीं अगर आपने तीन से छह पीपीएम से भी ज्यादा ले लिया, तीन से छह पीपीएम से भी ज्यादा जब आप ले लेते हो ना, तो आपको स्केलेटल फ्लोरोसिस हो जाता है, यानी कि जो fluorine है वो आपको बोन्स में जमने लगता है, बोन में डिपोजिशन होने लगता है। तो ये देख रहे हो आप, ऐसे पाँव टेढ़े हो गए, पीठ टेढ़ी हो गई, ये हो गया, ये कोई सब एग्जाम्पल है स्केलेटल फ्लोरोसिस के। इनफैक्ट आपने इससे भी ज्यादा ले लिया, आपने दस पीपीएम से भी ज्यादा ले लिया, तो कुछ इस तरह से आपको क्रिपलिंग फ्लोरोसिस देखने को मिलता है। देख रहे हो, तो क्रिपलिंग फ्लोरोसिस टेन पीपीएम से ज्यादा। ठीक, तो ये है आपका एक्सेस से क्या-क्या होता है। अब इसको याद कैसे करेंगे, तो देखो सबसे पहली चीज तो हमको पता है कि भैया रिकमेंडेड लेवल कितना है। रिकमेंडेड लेवल है 0.5 से 0.8। ये हमने कैसे याद किया था, फाइव, फाइव कैसे याद किया था, fluorine का एफ इज फाइव, और आठ कैसे याद किया था, जो fluorine है वो आठ अल्फाबेट से बना होता है, तो पॉइंट एट। तो ये तो हमने रिकमेंडेड लेवल याद कर लिया। फिर मैक्सिमम परमिटेड लेवल कितना है, तो ये जो पॉइंट एट है इसका डबल कर दोगे अगर आप तो कितना हो जाएगा, अराउंड, अराउंड वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो one point five is maximum permitted level, कि इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये भी याद हो गया। अब डबल करते जाना है। अब 1.5 से ज्यादा ले लोगे तो क्या होगा, बट ऑब्वियसली पहले तो दांतों में जमा होना शुरू होगा, तो 1.5 में डेंटल फ्लोरोसिस हो जाएगा। अब 1.5 का भी डबल कर दो तो कितना हो जाएगा, 1.5 का डबल है 3, और 3 का डबल कर दो तो कितना है 6। तो 3 से 6 के बीच में स्केलेटल फ्लोरोसिस हो जाएगा। ठीक, अब ये 3 और 6 के बीच में क्या आता है, 5 आता है, तो 5 का डबल कर दो तो कितना हो जाएगा, 10। तो 10 से ज्यादा लोगे तो क्रिपलिंग फ्लोरोसिस हो जाएगा। ठीक, तो ऐसे याद कर सकते हो आप कि fluorine का एफ है तो 0.5 और fluorine 8 अल्फाबेट का होता है तो 0.8, तो 0.5 से 0.8 रिकमेंडेड लेवल हो गया, और 0.8 का डबल that is 1.5, तो अराउंड 1.5 मैक्सिमम परमिटेड लेवल हो गया। इससे जरा सा भी ज्यादा हुआ तो डेंटल फ्लोरोसिस हो गया। 1.5 का जस्ट डबल कर दो 3, और 3 का जस्ट डबल 6, तो 3 से 6 के बीच में अगर रहा तो स्केलेटल फ्लोरोसिस हो गया, और इन दोनों के बीच में आता है 5, तो 5 का डबल कर दो तो 10, तो 10 से ज्यादा हुआ तो क्रिपलिंग फ्लोरोसिस हो गया। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि fluorine की एक्सेस से क्या-क्या होता है। ठीक, तो ये आपने देख लिया कि भैया fluorine क्यों इस्तेमाल करते हैं हम, fluorine कितना लेना चाहिए और fluorine कम या ज्यादा हो तो क्या-क्या परेशानियां होती हैं। अब अगर मैं बात करूं सवाल की, तो यार देखो इस पे अलग से ऐसा सच कोई लगातार क्वेश्चन तो नहीं आता, लेकिन कभी इस पे शॉर्ट नोट आ सकता है तो पढ़ना चाहिए। इनफैक्ट इसमें लॉन्ग क्वेश्चन जब आता है ना तो एंडेमिक फ्लोरोसिस, ये हम अगले वीडियो में यही पढ़ेंगे, तो एंडेमिक फ्लोरोसिस पे जब क्वेश्चन आता है ना, तो उसके साथ आपको fluorine को समझाने को आ जाता है, तो उसके साथ आपको क्वेश्चन ये आ सकता है, तो इसलिए याद होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ वाइवा की, तो पहला क्वेश्चन तो यही होता है वाइवा में कि भैया fluorine किस लिए इस्तेमाल होता है या fluorine की जरूरत हमारे शरीर में क्यों होती है, पहला सवाल। दूसरा सवाल है इसके सोर्सेज में, तो मेजर सोर्स आपसे पूछा जाता है, तो ये तो आपसे बनना चाहिए। इनफैक्ट अदर सोर्सेज भी आपसे पूछ लिए जाते हैं वाइवा में, ये भी बनना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वैल्यूज इसकी कि रिकमेंडेड लेवल कितना है, ये वाइवा में पूछते हैं, और मैक्सिमम परमिटेड लेवल कितना है, ये भी वाइवा में पूछते हैं, तो ये भी पता होना चाहिए। ठीक, उसके बाद ना वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि डेफिशिएंसी से क्या होगा और एक्सेस से क्या होगा। एक्सेस से आपको क्या होगा, एक्सेस से होगा फ्लोरोसिस और डेफिशिएंसी से होगा कैरीज। इसको देखो, कई बार आप गलती क्या कर देते हो, आप बोल देते हो डेफिशिएंसी में आप फ्लोरोसिस का नाम ले लेते हो और एक्सेस में आप कैरीज का नाम ले लेते हो। देखो समझोगे तो वैसी कोई परेशानी नहीं। फ्लोरोसिस का मतलब है फ्लोरो, फ्लोराइड का डिपोजिशन हो रहा है आपकी बोन्स में और टीथ में, कैरीज अलग चीज। लेकिन फिर भी अगर याद करना है तो ऐसे याद कर सकते हो A B C D E F, ठीक है। अब डी फॉर डेफिशिएंसी है, ठीक है, और ई फॉर एक्सेस है, तो ई के बाजू में क्या आ रहा है, एफ आ रहा है, तो एक्सेस से हो जाएगा fluorine, और डी के बाजू में क्या आ रहा है, सी आ रहा है, तो डेफिशिएंसी से हो जाएगा कैरीज। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि डेफिशिएंसी से डेंटल कैरीज और एक्सेस से फ्लोरोसिस, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर सकते हो डेफिशिएंसी और एक्सेस। ये वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए याद रखना और कंफ्यूज मत होना, ठीक। तो ये तो हो गया डेफिशिएंसी। उसके बाद वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई साहब कि कितने पे डेंटल होगा फ्लोरोसिस, कितने पे स्केलेटल फ्लोरोसिस होगा, कितने पे क्रिपलिंग फ्लोरोसिस होगा, तो ये भी पता होना चाहिए। इनफैक्ट आजकल ना इमेज बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं एमसीक्यूज में, तो ये इमेजेस को याद रखना, ये इमेजेस आ सकती हैं आपको कि ये क्या है, तो ये पहचानते आना चाहिए, ठीक। तो अगर हम बात करें एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे आपको हमारे नोट्स और स्लाइड में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो इस पे तो कई बार एमसीक्यू आया है कि रिकमेंडेड लेवल इंडिया में कितना है और परमिटेड लेवल इंडिया में कितना है, इस पे कई बार एमसीक्यू आया है, ठीक है। उसके बाद एमसीक्यू इन पे कई बार आया है कि कितने पे डेंटल फ्लोरोसिस होता है, तो इसको याद रखना, कितने पे स्केलेटल और कितने पे क्रिपलिंग, इस पे भी आपको एमसीक्यू आ सकता है, तो इसको याद रखना। और जैसे कि मैंने कहा एमसीक्यू में आजकल इमेज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो क्रिपलिंग फ्लोरोसिस हो गया, डेंटल करीज हो गया, डेंटल फ्लोरोसिस हो गया, स्केलेटल फ्लोरोसिस हो गया, इनकी इमेजेस को भी याद रखना, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको fluorine के बारे में पता ही होनी चाहिए। Thank you.